हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम है sandeepsirr और मैं हूं biology teacher Geniusacademicclasses का। टुडे, uh, मैं इसमें, uh, morphologyoffloweringplant के बारे में बताऊंगा, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट पोर्शन है। नीट में भी इससे बहुत क्वेश्चन आते हैं, पीजीटीज़ में भी पूछा जाता है और टीजीटी में भी, और अदर बायोलॉजी रिलेटेड एग्जाम में इसके बारे में पूछ लिया जाता है। तो इस, अ, इस वीडियो में हम इंट्रोडक्शन से लेके पूरा इस चैप्टर को फिनिश करेंगे, जो कि morphologyoffloweringplant के नाम से जाना जाता है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि flowering plant को हम एंजियोस्पर्मिक plant कहते हैं। तो सबसे पहले, अ, जो हमारी फ्लावरिंग कंडीशन आई है plants के केसेस में, वो हमारे एंजियोस्पर्म में आई है। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे, जैसा कि मैंने लिखा है morphologyoffloweringplant angiospermic, जो कि neet, tgt एंड pgt के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें कुछ टॉपिक्स रिगार्डिंग है। इसमें, अ, जो टॉपिक दिए गए हैं उसमें पहला है हमारा कि जनरल इंट्रोडक्शन के फॉर्म में क्या है, forms of angiosperm. Forms of angiosperm में हम इसमें बताएंगे कि कैसे एंजियोस्पर्मिक plant हैं, कि बाइलिनियल है या पेरिनियल हैं, बहुवर्षीय हैं या एक वर्षीय हैं। दूसरी बात यहाँ पे आया है रूट के बारे में, इसके बताएंगे, क्योंकि जब आप जब किसी के, अ, किसी भी plant के बारे में हम पढ़ते हैं, ठीक है, जब भी हम plant के बारे में पढ़ते हैं तो सबसे पहले हम क्या देखते हैं, उसके रूट को देखते हैं। रूट को भी हम आइडेंटिफाई करते हैं, स्टेम को भी पढ़ते हैं, लीव्स जो इसमें प्रेजेंट होती हैं लीव्स को भी पढ़ते हैं, लीव्स को भी पढ़ते हैं, उसके फ्रूट को भी पढ़ते हैं। अगर मान लो कोई फ्रूट लगा तो फ्रूट को भी पढ़ते हैं, फ्रूट को भी पढ़ते हैं। तो हमने इसमें क्या देखा, रूट को पढ़ेंगे, स्टेम को पढ़ेंगे, लीफ को पढ़ेंगे, ठीक है, इन्फ्लोरिसेंस को पढ़ेंगे, इन्फ्लोरिसेंस को पढ़ेंगे। जैसे आपने गोभी देखी है, वो भी एक इन्फ्लोरिसेंस है। और फ्लावर को पढ़ेंगे, फ्रूट को पढ़ेंगे, सीड को पढ़ेंगे एंड डिस्पर्सल ऑफ फ्रूट को एंड सीड को। ये डिस्पर्सल की ज़रूरत क्या पड़ी, डिस्पर्सल मतलब विसरण, यानी एक जगह से दूसरे जगह तक इसको, अ, जो, अ, सीड जाता है वो कैसे जाता है। यानी अगर हम देखते हैं कि कभी एक plant का सीड कहीं गिर जाता है तो वहाँ पे ये, अ, एक नया plant जर्मिनेट कर लेता है। तो ऐसा देखा गया है कि इसके लिए भी कुछ मैकेनिकल वर्क होता है, जैसे कि कुछ कभी-कभी एनिमल होते हैं या विंड होती है या वाटर होता है, ये सब डिस्पर्सल के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, फ्रूट के डिस्पर्सल के लिए, सीड के डिस्पर्सल के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो यहाँ पे एक इंट्रोडक्टरी ये एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है कि इसमें फॉर्म्स ऑफ एंजियोस्पर्म क्या है, रूट क्या है, स्टेम क्या है, लीफ क्या है, इन्फ्लोरेसेंस क्या है, flower, fruit, seed and dispersal of fruit. ये एक पूरा ओवरऑल व्यू है कि कैसे हम इस चैप्टर को पढ़ाएंगे, कैसे इसमें इंट्रोडक्शन से लेके एट लास्ट तक जाएंगे। और ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम के एक्सपेक्ट से, आप इसको पूरा देखिएगा, पूरा मैं इसका सेशन डालूंगा, जितने भी इसमें पार्ट हैं मैं सारे पढ़ाऊंगा, ये कंप्लीट करूंगा मैं वीडियो। तो आप लोग इसको देखिएगा और अगर अच्छा लगे तो आप बताइएगा। तो आज का टॉपिक जो हम पहला स्टार्ट करेंगे उसमें हम सबसे पहले देखेंगे कि forms of angiosperm, forms of angiosperm क्या है।
आइए हेडिंग डालते हैं फॉर्म्स ऑफ एंजियोस्पर्म्स। अब इसमें एक चीज़ पूछा जाता है कभी-कभी कि मॉर्फोलॉजी क्या होती है। तो मॉर्फोलॉजी जो होती है मतलब इसका ये होता है कि एक्सटर्नल अपीयरेंस के बारे में उसके पढ़ना, उसके बाहर स्ट्रक्चर के बारे में, बाहर के स्ट्रक्चर के बारे में, उसकी कंडीशन के बारे में पढ़ना कि उसमें कैसे पार्ट्स पाए जाते हैं, कैसे plants का ओरिजिन होता है, सॉरी ओरिजिन की बात कर रहे हैं, कैसे वहाँ पे एक्सटर्नली मतलब प्लांट देखने में है कैसा। तो generally as a plant divided into two parts. अब देखा गया है कि जो हमारा प्लांट है बेसिकली दो पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है। अगर उसकी स्टडी करनी है तो एक हमारा होता है वेजिटेटिव पार्ट, वेजिटेटिव पोर्शन होता है, और दूसरा होता है हमारा रिप्रोडक्टिव, रिप्रोडक्टिव डक्टिव पोर्शन। एक होता है वेजिटेटिव पोर्शन, एक होता है रिप्रोडक्टिव। वेजिटेटिव पोर्शन वो पोर्शन होता है जिससे जैसे कि आपका रूट, स्टेम, लीव्स, ठीक है। और एक पोर्शन आता है रिप्रोडक्टिव जो कि आपका रिस्पॉन्सिबल होता है फ्लावर की, सॉरी फ्रूट की या ट्री की जनरेशन को बढ़ाने में। तो उसमें फ्लावर भी आता है, फ्रूट भी आता है, सीड भी आता है। तो ये हमारा हो गया रिप्रोडक्टिव पोर्शन। अब बात आती है यहाँ पे plant grow faster in spring season. ये हमारा सीपीएमटी का क्वेश्चन है। इसमें सीपीएमटी में ये पहले पूछा जाता था कि प्लांट किस सीज़न में ज़्यादा ग्रो करते हैं, तो यहाँ पे आंसर होगा हमारा स्प्रिंग सीज़न में प्लांट की जो लेंथ बढ़ती है या ग्रो ग्रोइंग रेट देखा जाता है वो फास्टर होता है। अब एक बात आती है यहाँ पे कि टाइप्स ऑफ एंजियोस्पर्मिक प्लांट कितने basically types of angiospermic plant होते हैं जो हम पढ़ते हैं। तो टाइप्स ऑफ एंजियोस्पर्म की बात करा जाए तो यहाँ बेसिकली हम चार टाइप के पढ़ते हैं, लाइफ जिसमें लाइफ स्पेन के बेसिस पे, मतलब उनकी जीवन जीवन के आधार पे हम पढ़ते हैं चार टाइप के। तो इफीमेरल्स होते हैं, इफीमर्स एफीमेरल्स होते हैं, इफीमेरल्स होते हैं, ठीक है। दूसरे होते हैं बाइनियल्स, एनुअल्स एंड पेरिनियल्स। या अगर आप सिस्टमेटिक पढ़ें तो पहले आते हैं इफीमेरल्स, एनुअल, फिर बाइनियल या पेरिनियल। पेरिनियल का मतलब होता है बहुवर्षीय, बाइनियल का मतलब होता है दो वर्ष, यानी इनकी लाइफ स्पान क्या होती है, दो वर्ष की होती है। दो वर्ष में पहला जो होता है वेजिटेटिव होता है, दूसरा होता है रिप्रोडक्टिव, ठीक है। <clears throat> अब इसमें एनुअल की बात करते हैं। एनुअल मतलब एक वर्ष, ठीक है। और इफीमेरल्स की होती है लाइफ स्पैन इसका कितना होता है, लाइफ स्पैन पूछा जाता है हमसे, तो इसका सिक्स मंथ होता है, इसका वन ईयर और इसका टू ईयर, टू ईयर होता है, जिसमें कि पहला होता है वेजिटेटिव और दूसरा होता है रिप्रोडक्टिव, रिप्रोडक्टिव, ठीक है। पेरिनियल्स के केसेस में देखा गया है पेरिनियल जो बहुवर्षीय होते हैं, इसमें हम लोग देखते हैं कि ये बहुत ढेर सारे ईयर्स तक, ये मैक्सिमम ईयर्स तक ग्रो करते हैं, या ग्रो लिख सकते हैं ग्रो मैनी ईयर्स, ये बहुत वर्ष तक जीते हैं। अच्छा, अब यहाँ पे बात आती है कि इफीमेरल्स के एग्जाम्पल क्या होते हैं। तो इफीमेरल्स के जो एग्जाम्पल होते हैं बेसिकली हम पढ़ते हैं यहाँ पे, आप लिख सकते हैं थोड़ा सा इसमें कि एफीमेरल्स के एग्जाम्पल क्या होते हैं। तो इसमें चार टाइप का मैंने ब-, बताया, बेसिकली चार टाइप के बताया मैंने। चार टाइप्स में इफीमेरल के अगर एग्जाम्पल आप देखेंगे तो इफीमेरल, इफी, इफीमेरल्स जो हमारा जिसकी ड्यूरेबिलिटी होती है, यानी कंप्लीट लाइफ साइकिल जो होती है, कंप्लीट लाइफ साइकिल कितनी होती है, सिक्स मंथ। बेसिकली कितनी होती है, छः मंथ की होती है। अगर इसका एग्जाम्पल पूछा जाए तो हमारे पास होता है आरजी, आरजी मोन, ठीक है। आरजी मोन हमसे क्वेश्चन में पूछा गया है, आरजी मोन, इसे हम लेप्रोसी, अ, लेप्रोसी भी कहते हैं, ठीक है। और या इसे फिर कहते हैं पीली कटीली, ये इसका एग्जाम्पल है इफीमेरल का। आर्जीमोन आप याद रखेंगे, ठीक है। सिक्स वीक्स, सॉरी इसमें सिक्स वीक होती है इसकी, सिक्स वीक्स, ठीक है, छः हफ्ते। दूसरी बात आती है यहाँ पे <clears throat> बाइनियल्स की, या आप बात कर सकते हैं एनुअल्स की, एनुअल्स की यानी वन ईयर, इनकी लाइफ स्पेन कितनी होती है, वन ईयर होती है। और इसका एग्जांपल पूछ सकते हैं कि जब आप देखते हैं हमारे सीजनल जो प्लांट होते हैं वन ईयर होता है, जैसे कि हमारा वीट होता है, वीट, राइस, ठीक है, गेहूं, अ, आपका हो गया चावल, और आप देखते हैं कभी-कभी कि ग्राम, चना, ग्राम भी तो इसका एग्जाम्पल है। ये हमारे होते हैं एक वर्षीय, एक वर्ष में एक बार बोए जाते हैं, इसे हम एनुअल प्लांट कहते हैं, ठीक है। इफीमेल्स दो हो गए। अब तीसरा इसमें आता है बाइनियल्स, क्या होते हैं बाइनियल्स, तीसरा बाइनियल्स, बाइनियल्स, बाइनियल्स प्लांट वो होते हैं बहुवर्षीय जिसे कहते हैं बाइनियल्स। ये दो वर्ष होता है इनका लाइफ स्पेन, ठीक है, लाइफ स्पेन दो वर्ष होता है। इसमें पहला इनका होता है वेजिटेटिव और दूसरा हमारा होता है क्या, रिप्रोडक्टिव। यानी फर्स्ट हाफ ऑफ ईयर में ये वेजिटेटिव पोर्शन का डेवलपमेंट करते हैं और दूसरे हाफ में ये रिप्रोडक्टिव का डेवलपमेंट करते हैं, ठीक है। फर्स्ट सीजन में इनका जो जर्मिनेशन होता है वेजिटेटिव पार्ट का होता है और सेकंड सीजन में इनका जो जर्मिनेशन होता है वो होता है क्या, रिप्रोडक्टिव पार्ट। इसका एग्जाम्पल आप एग्जाम्पल अगर याद करना चाहें तो आप कैरेट या सकते हैं, कैरेट, कैरेट हो गया आपका, और रेडिश हो गया, रेडिश, ये इसका एग्जाम्पल है, ठीक है। कैरेट एंड रेडिश इसका एग्जाम्पल है। चौथी पॉइंट आया यहाँ पे, दोनों हो गए। और चौथा पॉइंट हमारे पास इसमें आया कि इसमें एक और रह जाता है पेरिनियल। आपने बम्बू का नाम सुना हो, बांस, बांस देखा है आपने, पूरे जीवन भर चलता है, बहुत उसकी लाइफ स्पेन बहुत तगड़ी होती है, बहुत लंबी होती है। तो हमारा चौथा आ गया पेरिनियल्स, पेरिनियल्स। पेरिनियल्स के कंडीशन में क्या होता है, पेरिनियल्स की कंडीशन जब देखी गई है डबल एन आई, हाँ, पेरिनियल्स की कंडीशन जो देखी गई है बहुवर्षीय जीते हैं, बहुत वर्षों तक ये जीते रहते हैं। इसका आप एग्जाम्पल याद कर सकते हैं, पीपल, पीपल आपने देखा होगा, या बम्बू, बम्बू बांस, बैम्बूसा जिसे कहते हैं, बैम्बू हो गया, या आप बात सकते हैं बनियान ट्री, ट्री। आप देखें कोई पीपल होता है दो सौ, दो सौ ईयर तक जीता है, ये भी बनियान ट्री भी मान लीजिए 200 ईयर तक जीता है, और ये क-, करीब ये 100 साल होता है। अच्छा, एक चीज़ और आता है यहाँ पे 100 साल तक जीता है, और एक बात और आती है यहाँ पे बम्बू कि ये पूरे लाइफ में, लाइफ में अपने एक ही बार फ्लावरिंग करता है, ठीक है, लाइफ में पूरे एक बार ही फ्लावरिंग करता है। तो इसका कह सकते हैं कि flowering occurs once in its life time, life time ये कह सकते हैं। ये आप ध्यान रखिएगा, पूछा, पूछा गया है क्वेश्चन। तो आपने चार टाइप्स के पढ़े बेसिकली plants के, अ, बारे में, मॉर्फोलॉजी टाइप्स ऑफ टाइप्स के बारे में आपने चार टाइप के पढ़ा है। इसमें कुछ पॉइंट्स अभी रह गए हैं तो वो उसको भी आप देख लीजिए कि हमसे कभी कभी पूछा जाता है कि पेरिनियल्स क्या होते हैं, और पेरिनियल्स के बारे में जैसे मैंने अभी आपको बताया कि बहुवर्षीय होते हैं, इनका लाइफ स्पैन बहुत ही ज़्यादा होता है, लाइफ स्पैन, लाइफ स्पैन ज़्यादा होता है, ठीक है, मोर हो सकता है लाइफ स्पैन मोर। अब इसी के बेसिस पे इनको दो भागों में बांटा गया है, जिसका नाम है पॉलीकार्पिक एंड मोनोकार्पिक, ठीक है। अगर एक बार लाइफ में ये सीड प्रोड्यूस करते हैं तो इन्हें मोनोकार्पिक कहते हैं, और लाइफ में हर साल, हर साल अपने ये, अ, फ्रूट और ये फ्लावर अगर प्रोड्यूस करते हैं उन्हें पॉलीकार्पिक कहते हैं। तो जैसा आप देख रहे हैं कि produce flower and fruit every year, यानी प्रत्येक वर्ष अगर ये फ्लावरिंग कर रहे हैं तो इनको, अ, कहेंगे हम क्या, पॉलीकार्पिक। जैसे कि एप्पल है, मैंगो एंड लेमन, ठीक है। आप इसका एक ट्रिक है, मान लीजिए कि आप मान लीजिए इसकी ट्रिक है याद करने की, जनरली याद करने के लिए। दूसरी बात आती है यहाँ पे मोनोकार्पिक। मोनोकार्पिक क्या होता है, मैंने अभी जैसा कि बताया कि वंस इन लाइफ में ये खाली एक बार फ्लावरिंग करता है, produce flower and fruit once in life, तो उसको हम क्या कहते हैं, मोनोकार्पिक। इसमें दो एग्जांपल एगेव अमेरिकाना और बैम्बूसा का बेसिकली दिया जाता है। अवेग, अगेव अमेरिकाना का नाम है, अ, सेंचुरी प्लांट के नाम से भी जाना जाता है। ये क्वेश्चन पूछा भी गया है कि सेंचुरी प्लांट का, अ, साइंटिफिक नेम क्या है, तो अगे, ये अगेव अमेरिकाना, ठीक है। और एक फैक्ट और रह गया है कि जैसा कि आपने देख लिया कि पेरिनियल्स के केस में मैंने ये बताया कि मोनोकार्पिक या पॉलीकार्पिक दोनों सकते हैं या ये, कोई एक हो। और इसमें एक चीज़ और है कि आप देख लीजिए कि जैसे मैंने चार टाइप के बताए थे इसमें, तो इफीमेरल्स, एनुअल्स एंड बाइनियल्स और पेरिनियल्स बताया था मैंने। तो जो ये तीनों हैं, ये तीनों आपके क्या होंगे, मोनोकार्पिक ही होंगे। क्या होंगे, मोनोकार्पिक।
यानी वंस इन लाइफ, अ, अपने ड्यूरेशन में सिर्फ एक ही बार ये सीड प्रोड्यूस करेंगे, ठीक है। जैसे कि आपने एग्जांपल देखा है इसका, वीट का देखा था, और ऐसे मैंने आपको इफीमेरल्स के एग्जांपल बताए थे, ठीक है। अ, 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 आर्जीमोन इसमें बताया था, आरजी, आर्जीमोन बताया था इसमें एग्जांपल। एनुअल में एक वर्ष वाले जैसे राइस बताया था, राइस बताया था, वीट बताया था, ठीक है। दो वर्षीय वाले में वेजिटेटिव पार्ट, वेजिटेटिव पोर्शन भी होता है, रिप्रोडक्टिव पोर्शन भी होता है, दो होता है। इसमें कैरेट बताया था आपका, कैरेट। तो ये एक एग्जाम, जनरली एग्जांपल है, आप एग्जांपल सहित याद कर लीजिए। ये एक बार लाइफ में अपने टोटल, अ, क्या कहते हैं, फ्रूट खाली प्रोड्यूस करते हैं। अब इसमें आप स्टार्ट करते हैं नया, इसमें सेशन है, एक पॉइंट है। तो types of angiosperm on the basis of forms. Forms के बेसिस पे टाइप्स ऑफ एंजियोस्पर्म कितने प्रकार के पाए जाते हैं, फॉर्म्स कैसे कैसे पाए जाते हैं। तो इसमें हम बेसिकली चार टाइप के पढ़ते हैं, हर्ब, श्रब, ट्रीज, ठीक है, और एक काम्स पढ़ते हैं सी ए एल एम एस, जो कहते हैं काम्स। चौथा आपका होता है C A L M S, calms. Basically चार टाइप के पढ़ते हैं, जिसमें आप तीन, तीन जान लीजिए, तीन ही आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो हर्ब्स क्या होते हैं, हर्ब्स वो होते हैं स्टेम शॉर्ट होती है एंड ग्रीन होती है। इनकी बेसिकली जो लंबाई होती है, स्टेम जो होती है शॉर्ट होती है, छोटी होती है, ठीक है। स्टेम मतलब तना जो इनका होता है छोटा होता है, और वीट, ग्राम, ओनियन इसका एग्जाम्पल है, ठीक है। आप जनरली जान लीजिए, ज़्यादा इसमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं, मैं एक सिस्टमेटिक नोट्स बनवा रहा हूँ इसलिए मैं ये सब चीज़ें बता रहा हूँ। तो टाइप्स ऑफ, ये चार टाइप्स इसमें डिवाइड किया गया था, types of angiosperm on the basis of form, ठीक है। तो ये सेकंड टाइप है टाइप्स ऑफ, मैं अभी कंक्लूड करूँगा जब लास्ट में वीडियो बनाऊंगा। तो यहाँ पे हर्ब्स है, श्रब्स है। श्रब्स में अच्छा, हर्ब्स में एक एग्जांपल आपने पढ़ लिया है वीट, ग्राम, ओनियन, लेकिन इसमें एक बेस्ट एग्जांपल पूछा जाता है, बहुत बार क्वेश्चन आया है, बनाना, जिसका नाम साइंटिफिक नेम है मूसा। ये एक लार्जेस्ट पेरिइनियल हर्ब्स है, ठीक है, बहुवर्षीय हर्ब्स है, ठीक है। एक अगर क्वेश्चन पूछा जाता है कि which of the following is a herb और वहाँ पे दे देता है एग्जांपल, तो आप बनाना वहाँ पे टिक करेंगे। आप ध्यान, ध्यान दीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है कि क्या बनाना हर्ब्स है, तो हाँ बनाना हर्ब्स है, ठीक है। दूसरी बात आती है श्रब्स। श्रब्स वो होते हैं जो थोड़ा मॉडिफाई हो जाते हैं समय के साथ। ये क्या हर्ब्स होता है, ये बेसिकली ज़्यादा मॉडिफाई नहीं होते, लेकिन ये क्या होते हैं थोड़ा मॉडिफाई हो जाते हैं, और जब ये मॉडिफिकेशन इनका हो जाता है तो ये थोड़ा तना इनकी स्ट्रांग हो जाती है। जब इनकी तना थोड़ा स्ट्रांग हो जाएगी तो इसमें देखा गया है कि, अ, थोड़े थोड़े इसके जो स्टेम में ताकत आने लगेगी। जैसे कि आप देखते हैं मेहंदी का प्लांट होता है, ज़मीन से थोड़ा ऊपर ग्रो करता है, तो बियॉन्ड द, अ, ग्राउंड लेवल कह सकते हैं, थोड़ा जम-, ज़मीन से ऊपर ग्रो करता है, Heena rose and China rose, ठीक है। तो ये चीज़ आप देखे हैं यहाँ पे एग्जाम्पल। अच्छा हाँ, यहाँ पे इनकी जो स्टेम होती है वो ज़्यादा डेवलप नहीं होती, मच मोर डेवलप नहीं होती ट्रंक में यानी तने में, ठीक है। तीसरी पॉइंट, पॉइंट यहाँ पे आता है कि यहाँ पे जो ट्रीज़ है, ट्रीज़ क्या होते हैं, अब अगर बात करें कोई डिफिनेशन पूछे तो ट्रीज़ हमारे बेसिकली वुडी प्लांट होते हैं, ब्रांच्ड एट सम हाइट। जब ये थोड़े से ऊपर जाते हैं, मतलब अपने बेस से थोड़ा ऊपर जाते हैं, तो इनकी ब्रांचिंग स्टार्ट हो जाती है। तो सम हाइट जाने पर इनकी ब्रांचिंग बढ़ जाती है। और ये बेसिकली तीन टाइप्स के हम पढ़ते हैं, जिसमें हमारा होता है कॉडेक्स या पाम लाइक या कॉलुमनर, तीन टाइप के इनको कहते हैं। इसका बेस्ट एग्जांपल हमारा डेट पाम है, इसका बेस्ट एग्जांपल हमारा डेट पाम है। आप देख रहे हैं कैसे झाड़ू के लाइक, झाड़ू लाइक स्ट्रक्चर में ये कन्वर्ट हो गया है, ठीक है। दूसरा आया आपका एक्स करेंट। एक्स करेंट और कोनिकल कहते हैं, कोन लाइक स्ट्रक्चर होता है। इस देखिए ज़्यादा ये नहीं पूछा जाता है, लेकिन इसमें अगर आपसे पूछ लिया जाए ट्रीज में एक्स करंट कहाँ देखा गया है या अरेंजमेंट, अ, जो है, अ, अरेंजमेंट और कैसे देखा गया है एक्रोपेटल मैनर में, तो आप इसका एग्जांपल वहाँ पे लगाएंगे और इसको क्वेश्चन को आप सॉल्व करेंगे। तीसरी बात आती है इसमें डेलिक्वेशेंट की या डीकरेंट की। तो डीकरेंट या डेलिक्वेशेंट के केसेस में हम देखते हैं यहाँ पे कि, अ, यहाँ पे एपिकल रीजन की इसकी डेथ हो जाती है, यानी जब प्लांट जर्मिनेट करता है, बड़ा होता जाता है, तो इसका एपेक्स का रीजन, ये वाला जो रीजन है ये नहीं बढ़ता है और इसका लेटरल एलोंगेशन होता रहता है। जैसे कि आपने बरगद के पेड़ में देखा है, लेटरल ग्रोथ्स यहाँ पे ऐसे ऐसे निकलने लगती हैं, ठीक है। तो ये आपका फाइकस का नाम है, फाइकस बेंगालेंसिस कह सकते हैं, साइंटिफिक नेम है बरगद का, ठीक है। तो यहाँ पे तीन टाइप के एग्जाम्पल हम लोग ने, अ, तीन टाइप्स के यहाँ पे वुडी प्लांट को बताया, ठीक है, जिसमें एक्सकरेंट आया आपका, कॉडेक्स, एक्सकरेंट एंड डेलिक्वेशेंट, ठीक है। कॉडेक्स में भी आप देख लीजिए, जैसे कॉडेक्स में अपना, अ, आपने डेट पाम पढ़ा है, तो डेलिक्वेशेंट में भी आप, अ, इसमें अच्छा एक चीज़ और है यहाँ पे पाइनस का आपने एग्जांपल देखा एक्रोपिटल मैनर में, ये जो मैंने बताया था आपको, तो इसका बेस्ट एग्जांपल यहाँ पे क्या है, एग्जांपल इसका पाइनस, पाइनस। अब हमसे क्वेश्चन ऐसे पूछेगा कि पाइनस में किस टाइप्स का अरेंजमेंट पाया जाता है, तो हमसे पूछा जाएगा किस टाइप का अरेंजमेंट पाया जाता है, तो हम आंसर टिक करेंगे वहाँ पे एक्रोपेटल मैनर में उसका अरेंजमेंट पाया जाता है। टाइप्स ऑफ एंजियोस्पर्म में हमने तीन चार टाइप बताए, herbs, shrubs, trees and culms, ठीक है। काम्स को बेसिकली हम नहीं बता रहे हैं यहाँ पे, बाकी आप बम्बूसा का इसका एग्जाम्पल याद कर लीजिए अगर आपको याद करना है, बम्बूसा, बम्बूसा, बम्बूसा मतलब यहाँ पे जो बांस होता है, ठीक है। तो काम्स के केसेस में ये देखा गया है। ये हमारा एग्जाम्पल था, इसमें types of angiosperm on the basis of forms के बेसिस पे बात की गई है। अब आता है ty-, uh, types of angiosperm on the basis of nature of stem. Stem की प्रकृति के हिसाब से उसका टाइप्स कैसे होगा एंजियोस्पर्म का, या तो वो एरेक्ट होंगे, या तो क्रीपर्स होंगे, या तो ट्रेलर्स होंगे, या तो क्लाइंबर्स होंगे। चार टाइप के बेसिकली हम यहाँ पढ़ते हैं। तो एरेक्ट का मतलब होता है जो सीधे चले, ठीक है, यानी इनका जर्मिनेशन जो सीधे हो। तो some herbs and shrubs stronger stem, इनकी कुछ ऐसे हर्ब्स होते हैं और श्रब्स होते हैं, जैसे कि आपको मैंने बताया था कि हर्ब्स जो होते हैं बेसिकली स्ट्रॉन्ग, स्ट्रॉन्ग स्टेम नहीं होती, लेकिन अगर कुछ की बात की जाए तो some herbs and shrub stronger stem they stand erect, तो वो क्या उनकी प्रॉपर्टी होती है कि वो एरेक्ट खड़े हो सकते हैं। तो अगर एंजियोस्पर्मिक प्लांट की बात की जाए, फर्स्ट flowering plant होते हैं, तो अगर वो एरेक्ट पाए जा रहे हैं, अगर एंजियोस्पर्मिक प्लांट आपको कहीं एरेक्ट दिख रहा है तो वो टाइप्स ऑफ एंजियोस्पर्म नेचर के बेसिस पे कि उनकी स्टेम कैसी है, एंजियोस्पर्म का, एंजियोस्पर्म जो प्लांट है उसकी स्टेम कैसी है, उसके बेसिस पे इसको चार भागों में डिवाइड किया गया है, erect, creepers, trailers and climbers. अब देखिए बहुत ईजी है, इसमें कुछ टफ नहीं है, बस थोड़ा समझना है कि एरेक्ट का मतलब ये होता है कि जो सीधे प्लांट खड़े हो जाएँ उन्हें हम एरेक्ट प्लांट कहते हैं, जो कि एंजियोस्पर्मी का पार्ट है। क्रीपर्स क्या होते हैं? क्रीप करना मतलब ट्रेल करना, यानी रगड़ रगड़ के जो चलते हैं उन्हें क्रीपर्स कहते हैं। ऐसे प्लांट जो होते हैं जो ज़मीन पे ही ग्रो करते रहते हैं, ये उठते नहीं हैं, तो they creep on the surface of the soil. Basically क्या है, सरफेस पे आपने देखी घास देखी है, घास क्या कभी उठती है क्या? उसका स्ट्रक्चर जो देखा है ज़मीन पे वो चिपकी तो होती है, तो आप क्रीप कहते हैं, क्रीपर्स उनको कहते हैं। ऑक्सैलिक्स इसका एग्जाम्पल है। यहाँ पे जो एडवेंटिशियस रूट्स होती है अराइज करने लगती है फ्रॉम द नोट्स, ठीक है। यहाँ से इसका जर्मिनेशन हुआ और यहाँ से ये ऐसे ऐसे फैलने लगती है, ये, ये स्ट्रक्चर इसका एडवेंटिशियस रूट यहाँ से इसका क्या होता है, अराइज होने लगती है, ज़मीन से ये उठने लगती है थोड़ा थोड़ा, लेकिन ये क्या पूरी तरह नहीं उठती, इसीलिए इन्हें क्रीपर्स कहते हैं। उसके बाद आता है ट्रेलर्स। ट्रेलर्स क्या होते हैं, इनमें root do not arise from the node. इसमें क्या होता है, देखिए आप अंतर समझिए, यहाँ पे क्रीपर्स में और ट्रेलर्स में अंतर ये होता है, सिर्फ इतना अंतर है कि क्रीपर्स और ट्रेलर्स में इनके रूट जो हैं वो नोड से जर्मिनेट करने लगते हैं, जबकि यहाँ ट्रेलर्स में देखा है कि they do not arise from nodes, इनका नोड से अराइज नहीं होता, यानी उठते नहीं हैं। और ये दो टाइप के बेसिकली हम पढ़ते हैं, इसमें प्रोकॉम्बिनेंट एंड डिकॉम्बिनेंट कहते हैं। एग्जाम में पूछा जाता है, सीपीएमटी के एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन आया है, नीट में भी इससे क्वेश्चन पूछा जाता है। एग्जाम्पल के बेसिस पे क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा। अभी मैं आपको इसमें आपको पढ़ते हैं ट्रेलर्स के केसेस में कि एक प्रोकॉम्बिनेंट पढ़ते हैं, दूसरा डिकॉम्बिनेंट। इसमें क्या होता है, कंप्लीट हॉरिजेंटल, यानी अगर पूरी तरह ये समेटा हुआ है, ज़मीन पे लेटा हुआ है तो उसे हम प्रोकॉम्बिनेंट कहेंगे। अगर उसका थोड़ा सा भी ऊपर जाके प्लांट का ये पोर्शन अगर मान लो ऐसे थोड़ा सा भी उठा हुआ है ग्राउंड से, तो इसे हम क्या कहेंगे, डीकॉम्बिनेंट कहेंगे। लिंडरबर्जिया इसका एग्जाम्पल है और इसका एग्जाम्पल बसेला है, ठीक है। क्लाइंबर्स क्या होते हैं, क्लाइंबर्स बेसिकली तीन टाइप्स के होते हैं, जिसमें हम पढ़ते हैं stem climbers, tendril climbers and prickle spines and hook and thorn. इसमें भी बहुत ही पोर्शन है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रखता है। स्टेम क्लाइंबर्स वो क्लाइंबर्स होते हैं जिनकी स्टेम जो होती है वो क्लाइंब करती है, यानी दूसरे के ऊपर जाती है। अब क्लाइंब का मतलब क्या होता है, they climb to the other with the help of specialised structure. Climbers इसलिए इनको कहते हैं क्योंकि ये किसी और की हेल्प से ज़्यादा से ज़्यादा जर्मिनेशन को दिखाते हैं, इसलिए इन्हें क्लाइंबर्स कहते हैं। तो क्लाइंबर्स क्या होते हैं, they come, they climb to others with the help of specialised structure, जिसमें आपका स्टेम क्लाइंबर आ गया, टेंड्रिल क्लाइंबर, प्रिकल, प्रिकल कांटे आ गए, हुक्स भी आ गए, थॉर्न्स भी आ गए, ये भी एक टाइप का कांटा ही होता है। तो आप ये देखेंगे कि ओवरऑल इसमें ये चीज़ एंजियोस्पर्म के नेचर के बेसिस पे हमने बताया। अब इसमें कुछ पॉइंट्स अभी रह गए हैं तो उस वो हम लेके चलते हैं कि हमारे स्टेम क्लाइंबर्स क्या होते हैं, टेंडल क्लाइंबर्स होते हैं और प्रिकल क्लाइंबर्स कैसे होते हैं। तो आइए इसको भी कंटिन्यू करते हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पोर्शन है हमारे एग्जाम के एस्पेक्ट से।
तो इसमें आगे स्टार्ट करते हैं, जो मैंने आपको बताया था कि क्लाइंबर्स के बारे में, क्लाइंबर्स के टाइप्स बताए थे, तो इसमें स्टेम क्लाइंबर्स आता है और टेंडल क्लाइंबर्स। स्टेम क्लाइंबर के केस में देखा गया है कि इनकी स्टेम जो होती है बेसिकली वीक होती है और नीड इन्हें सपोर्टर, सपोर्ट की ज़रूरत होती है, यानी ज़रूरत होती है इन्हें सपोर्ट की, क्योंकि ये अकेले नहीं ग्रो कर सकते हैं, ठीक है। इपोमिया एंड डोलिकस इसका बेस्ट एग्जांपल है। अब बात आती है यहाँ पे टेंड्रिल क्लाइंबर्स की। जो टेंड्रिल क्लाइंबर्स होते हैं वो क्लाइंब करते हैं with the help of tendrils, ठीक है। इनकी जो एपिकल रीजन वाली हो, पोर्शन होता है, मैं सारे स्ट्रक्चर दे दूंगा आपको, देख लीजिएगा। तो ये जो स्ट्रक्चर होता है ये यहाँ पे टेंड्रिल्स का काम करता है और ये क्लाइंब करता है, ठीक है, और ये इसका मॉडिफिकेशन हो जाता है। तो अगर इसका मॉडिफिकेशन अगर बात किया जाए कि अगर हमारी जो लीफ है वो टेंड्रिल्स में कन्वर्ट हो जाए क्लाइंबर्स में, उसका एग्जांपल क्या होगा, लीफलेट का पूछा गया है। लीफलेट के लीफ से जो छोटा पोर्शन होता है लीफलेट कहते हैं। पेटियोल का हो गया, लीफ एपेक्स का हो गया, स्टिप्यूल्स पूछा गया है, एपिकल बड टेंड्रिल्स पूछा गया है, एक्सिलरी बेड और इन्फ्लोरेसेंस, ये सब पार्ट हैं जो कन्वर्ट हो जा रहे हैं टेंड्रिल्स में। तो इसका बेस्ट एग्जाम्पल पूछा जाता है। जैसे कभी हमसे पूछ लिया जाए कि लीफ टेंड्रिल का, लीफ टेंड्रिल का एग्जाम्पल क्या होगा, लीफ टेंड्रिल के, के इसमें एग्जाम्पल में हम पढ़ते हैं Lathyrus, L E T H Y R U S, Lathyrus, ठीक है, लेथायरस पढ़ते हैं, लेथायरस पढ़ते हैं। दूसरी बात अगर हमसे पूछ लिया जाए लीफलेट टेंडल क्लाइंबर, मतलब अगर जो, जो हमारा टेंडल है वो लीफलेट का है, लीफलेट मॉडिफाई हो जाए अगर टेंडल्स में, तब उसका बेस्ट एग्जांपल क्या होगा, तो उसका होता है पाइसियम सटाइवम, पाइसम सटाइवम या पी कहते हैं, पाइसम सटाइवम जिसे पी कहते हैं, मटर कहते हैं। उसके बाद है अगर आपका पेटियोल जो है वो टेंडल्स में कन्वर्ट हो जाता है तो उसका बेस्ट एग्जांपल होता है क्लेमेटिस, क्लीमेटिस, ठीक है। अगर आपका लीफ एपेक्स जो है टेंडल क्लाइम, टेंडल क्लाइंबर में कन्वर्ट हो जाता है, लीफ का जो एपेक्स पोर्शन होता है वो अगर आप एपिकल एपेक्स टेंडल क्लाइंबर में आपका कन्वर्ट हो जाता है तो इसे आप कहते हैं ग्लोरियोसा, ये हम देखते हैं, ठीक है। उसके बाद आता है स्टिप्यूल्स, स्टिप्यूल्स में हमारा स्माइलेक्स आता है, वाइटिस आता है, एपिकल बड टेंड्रिल में। एक्सिलरी के बाद में अगर कहते हैं, एक्सिलरी अगर हमसे कभी पूछा जाता है तो इसमें पैसीफ्लोरा में देखा गया है, पैसीफ्लोरा, ठीक है, पैसीफ्लोरा। अगर इन्फ्लोरेसेंस एक्सिस आपका कन्वर्ट हो जाता है आपका टेंड्रिल्स में तो गोनम के प्लांट में देखा गया है। तो ओवरऑल देखा जाए कि यहाँ पे टेंड्रिल्स क्लाइंबर का जो मॉडिफिकेशन हो गया, लीफ टेंड्रिल अगर मॉडिफाई हो जाएगा, अगर हमसे क्वेश्चन पूछा जाए कि लीफ टेंड्रिल मॉडिफाई हो गया है टेंड्रिल्स में, ये किस कंडीशन में मिलता है, तो लिथायरस के केस में हमने देखा गया है, लिथायरस प्लांट में। लीफलेट टेंड्रिल पूछा तो पाइसियम सटाइवम में, पेटियोल टेंड्रिल बोला तो क्लेमेटिस, लीफ एपेक्स टेंड्रिल पूछा है तो ग्लोरियोसा में, तो और स्टिप्यूल्स टेंडल्स क्लाइंबर पूछा है तो स्माइलेक्स में, और एपिकल बड टेंडल क्लाइंबर पूछा तो वाइटिस में, एक्सिलरी बड पैसिफ्लोरा, इन्फ्लोरेसेंस जो है एंटीगोनियम के केसेस में देखा गया है। एक मॉडिफिकेशन और इसमें बचता है जो आप, अ, इसको भी देख लीजिए थोड़ा सा कि, अ, हम जब, अ, पढ़ा रहे थे उसमें हमने बताया था कि अगर थॉर्न्स में कन्वर्ट हो जा रहा है और तो इसका मॉडिफिकेशन के बेसिस पे कैसे पढ़ेंगे, तो prickle, spine, prickle, spine and thorns, कांटे में कन्वर्जन हो जाता है, उसके बेसिस पे बात करते हैं। तो अगर प्रिकल में हो जाए, प्रिकल में कन्वर्जन हो जाए, जैसे कांटों में, तो अगर रोज़ की बात कर रहे हैं, रोज़ में हम इसका एग्जांपल देखते हैं। स्पाइंस में, स्पाइंस में ये भी वैरायटी एग्जांपल होता है बेरबेरीज, बेरबेरीज। और थॉर्न्स की बात करें जाए, थॉर्न्स की बात की जाए, क्लेडिशिया, बारबेरिस एंड रोज, ठीक है, तीन टाइप के यहाँ पे देखे गए हैं। एक और रह जाता है, अगर आप कहें कि हुक में अगर कन्वर्ट हो जाए, हुक में अगर कन्वर्ट हो जाता है बिग्नोनिया, ये इसका बेस्ट एग्जांपल है। तो आज हम लोग ने इसमें, अ, स्टेम के बारे में बताया कि कैसे मॉडिफिकेशन हो रहा है प्लांट के केसेस में, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पोर्शन मार्फोलॉजी का। आगे हम इसको कंटिन्यू करेंगे हमारे लेक्चर्स में। तब तक के लिए आप सब इसको रिवाइज़ करिए और, अ, हमारे चैनल से जुड़े रहिए, जिससे आपको रेगुलर वीडियोस मिलते रहेंगे। Thank you for watching me.